Ration card online apply कैसे करें? अपने घर से दूर दूसरे स्टेट पर रहने पर राशन कार्ड ekyc कैसे करें? Ration card online apply करने से क्या ई के वाई सी कंप्लीट होगा? राशन कार्ड ekyc करना क्यों ज़रूरी है? तो देखो, राशन कार्ड ekyc करना बिल्कुल ज़रूरी है, क्योंकि ई के वाई सी से पता चलता है कि आपकी फैमिली मेंबर सब मौजूद है और राशन कार्ड का फ़ायदा लेने के लिए तैयार है। राशन कार्ड ekyc न करने पर सरकार के पास यह अपडेट जाता है कि जो भी ई के वाई सी नहीं किया है उसका निधन हो गया है या फिर शादी हो गया है या फिर कोई दूसरा रीजन होने के कारण से ई के वाई सी नहीं कर पाया है, तो आपको राशन कार्ड में कोई भी फ़ायदा नहीं मिलेगा और हो सकता है आपका राशन कार्ड रद्द कर दिया जाए। Ration card online ekyc क्या हो सकता है? जी हाँ, राशन कार्ड ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ बंगाल में। यानी अगर आप बंगाल से है तो ही आप राशन कार्ड को ऑनलाइन आवेदन या फिर ई के वाई सी कर सकते हैं। राशन कार्ड को ऑनलाइन ekyc करने के लिए आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना बिल्कुल ज़रूरी है। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप अपना नज़दीकी राशन डीलर से ही ई के वाई सी करवा सकते हैं। इसके अलावा और कोई दूसरा उपाय नहीं है। बंगाल के अलावा कोई दूसरा स्टेट में आप ऑनलाइन ई के वाई सी नहीं कर सकते हैं राशन कार्ड को। राशन कार्ड का एक ऑफिशियल एप्लीकेशन है जिसका नाम है मेरा राशन। वहां से आप अपना राशन कार्ड का स्थिति देख सकते हैं और पता कर सकते हैं कि आपकी फैमिली मेंबर में से किसी का राशन कार्ड की केवाईसी हुआ है या फिर नहीं। इस एप्लीकेशन से आप ई के वाई सी या आवेदन या सुधर नहीं कर सकते हैं, आपको अपना नज़दीकी डीलर के पास जाना पड़ेगा। अगर आप घर से दूर कहीं दूसरे स्टेट में रहते हैं तो आप वहां के नज़दीकी राशन डीलर के पास जाकर ही अपना राशन कार्ड को ई के वाई सी कर सकते हैं। यानी कि आप अपना राशन कार्ड ekyc किसी भी डीलर से करवा सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों, आप समझ गए होंगे कि राशन कार्ड ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं सिर्फ बंगाल के लोग, बाकी स्टेट के लोग ऑफलाइन राशन डीलर से केवाईसी या सुधार कर सकते हैं। बाकी जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है या एप्लीकेशन है वहां से आप अपना राशन कार्ड का स्थिति या फिर जानकारी देख सकते हैं, बाकी कोई भी करेक्शन या फिर ई के वाई सी नहीं कर सकते हैं।